अब्राहम लिंकन ने लोकतंत्र के बारे में कहा था, the government of the people by the people for the people. Government of the people, जनता की सरकार है, जनता के द्वारा बनी है और जनता के लिए बनता है। Government of the people by the people and for the people. लोकतंत्र एक ऐसी शासन है जिसमें जनता की सरकार है, जनता के द्वारा बनी है और जनता का ही काम करेगी। तो ये अब्राहम लिंकन ने किया था, of the people by the people for the people, of by for, of by for. लोकतंत्र अभी वर्तमान समय में दुनिया में सबसे बेहतरीन फॉर्मेट जो है वो लोकतंत्र है। दुनिया में सबसे बेहतरीन फॉर्मेट जो है वो क्या है? लोकतंत्र है। ये लोकतंत्र दो तरह से होता है, एक होता है इनडायरेक्ट अप्रत्यक्ष, अप्रत्यक्ष इनडायरेक्ट, और एक होता है प्रत्यक्ष लोकतंत्र, प्रत्यक्ष लोकतंत्र, इसे कहते हैं डायरेक्ट डेमोक्रेसी, डायरेक्ट डेमोक्रेसी। देखिए भैया, प्रत्यक्ष लोकतंत्र केवल छोटे देश में संभव है। जब कभी भी एरिया छोटा रहेगा, छोटा एरिया में ये संभव है। प्रत्यक्ष लोकतंत्र का मतलब होता है कि कानून जनता बनाएगी, क्या जनता कानून बनाएगी, खुद आएगी लोग, वोटिंग करेगी लोग। जैसे स्विट्जरलैंड में जनसंख्या कम है, वहीं के लोग मिलकर कानून बना देते हैं। पंचायत, पंचायत, भारत में पंचायत, जनता कम है, गांव में आदमी कम रहता है, लोग गांव में आदमी कम रहता है, एगो चौताल लगाएगा, पंचायत भवन के पास बैठेगा, ए चाचा बाबा नाना सब लोग आइए लोग, सौ दो सौ आदमी जुट जाएगा, पंचायत में डिसीजन ले लिया गया, तो लड़का हो लड़की के साथ काहे भागी थी, एकरा बियाह करा दो, हो गया पंचायत खत्म। समझ गया? तो स्विट्जरलैंड, यही क्या हो गया इसको, इसको क्या हो गया, यही इसको हो क्या गया, स्विच कर दे कैसे, हाँ ठीक है। चलिए, वो गलती से एंड्रॉइड खुल गया था, फिर खुल गया क्या, आगे बढ़े। बेवकूफ लड़की नहीं लड़का है। अच्छा लड़की के नाम लिए इसलिए सुन, हमको लगा तुमको करा कि लड़का है। ध्यान से देखो इधर, तो पंचायत में कैसा नियम है, प्रत्यक्ष लोकतंत्र, सारे लोग मिलकर कानून बनाते हैं। स्विट्जरलैंड की जनसंख्या कम है, सब लोग मिलकर कानून बनाते हैं। अब एक बात बताओ भैया, अगर भारत में प्रत्यक्ष लोकतंत्र कर दीजिएगा तो भैया अठारह साल से जिसकी जिसकी एज ज्यादा है, ऐसे तो भाई साहब अठारह साल से ज्यादा एज वाले अस्सी नब्बे करोड़ लोग मिल जाएंगे। अब इतने करोड़ों लोग को कहाँ घुसाइएगा एगो संसद भवन में, संसद भवन भड़क जाएगा इसे भड़ाम से। अब विधेयक पारित हुआ कि नहीं पारित हुआ तो पगला गया आदमी की, जा अब क्या होगा, भारत में लोकतंत्र कैसे होगा? तब कहा गया कि एक काम करो, दस लाख आदमी मिलकर अपना एगो आदमी चुन लो, ऊ कहलाएगा सांसद, ऊ कहलाएगा सांसद। तो दस लाख आदमी मिलकर एगो एमपी चुन लेता है, हर दस दस लाख की आबादी पे एगो एमपी चुनाता है, इसलिए उस एमपी का वैल्यू दस लाख आदमी के बराबर है, नहीं तो वो घंटी भी नहीं है। जो एमपी है उसकी वैल्यू कितनी है, दस लाख आदमी के बराबर। तब कहा गया कि भैया ये व्यक्ति जो है ये क्या करेगा, प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष लोकतंत्र वाला आदमी है। ये अप्रत्यक्ष लोकतंत्र में क्या होगा, प्रतिनिधि जाएंगे, रिप्रेजेंटेटिव, प्रतिनिधि जाएंगे। कौन जाएंगे? प्रतिनिधि लोग जाएंगे, रिप्रेजेंटेटिव, रिप्रेजेंटेटिव जाएंगे। समझ में आ गया? रिप्रेजेंटेटिव जाकर शासन करेंगे। समझ आ गया? हमारे देश में बताइए कैसा लोकतंत्र है? तो हमारे देश में पंचायत में प्रत्यक्ष लोकतंत्र है, लेकिन अदरवाइज में अप्रत्यक्ष लोकतंत्र है। कैसा है? अप्रत्यक्ष लोकतंत्र है। किसी को कोई समस्या है तो बताइए। हम लोग कौन से लोकतंत्र में रहते हैं बताइए भैया? इनडायरेक्ट में। अब देखिए भैया, दुनिया में ज्यादातर जगहों पर कौन सा है, ये इनडायरेक्ट वाला ही है, क्योंकि भैया हम लोग अच्छे लोगों का चुनाव करके भेजेंगे तो अच्छा होगा, बोका तोका को चुन के भेज देंगे तो ऐसा होगा। हम लोग अपने यहाँ चुनाव हम देखते हैं ना, ऐसा ऐसा आज नेता को देखते हैं कि वैसा आदमी गाड़ी पोछने के लिए आदमी ना रखेगा, वो नेता बन के बैठल है। एक से एक, एक से एक विद्वान भी है, ऐसा नहीं है सब गलत नहीं है, लेकिन एक से एक ऐसा नेता को देखें जिसको बात करने की तहजीब नहीं है, अच्छा नेता बन गया वह। तो ये तो जनता की गलती है। कार्टून जब ना बने तो किसी नेता का फोटो चिपका दो, तो गड़बड़ भी है, सब नहीं है लेकिन कुछ गड़बड़ है। देखिए ध्यान से, अप्रत्यक्ष लोकतंत्र दो टाइप का होता है। अप्रत्यक्ष लोकतंत्र दो टाइप का, एक होता है अध्यक्षात्मक, अध्यक्षात्मक, और एक होता है आपका संसदीय, संसदीय। अध्यक्षात्मक और एक होता है संसदीय। अध्यक्षात्मक में क्या होता है भैया, देखो शासन दो तरह से होता है। एक होता है औपचारिक, मतलब काम बस, औपचारिक मतलब वह फूफा जी, औपचारिक, और एक होता है वास्तविक। औपचारिक और वास्तविक, ये दोनों की दोनों शक्तियां एक ही के पास हो जाती है, या तो वो राष्ट्रपति को दे दीजिए या तो प्रधानमंत्री को दे दीजिए, एक ही व्यक्ति को दे देंगे तो उसे कहते हैं हम लोग कौन सा काम, अध्यक्षात्मक। जैसे अमेरिका अध्यक्षात्मक है, वहां जो था ससुरा पहले ट्रंप था, अब बाइडेन है। जो था ससुरा पहले ट्रंप था, अब बाइडेन है। जबकि यहाँ अगर आप देखेंगे इस एरिया में, तो यहाँ पर आपका औपचारिक, यानी औपचारिक बोले तो फूफा जी के रूप में आप बैठाएंगे किसको, हमारे राष्ट्रपति साहब को, इनको छोट मोट काम दे दीजिए। और वास्तविक रूप से बैठाएंगे तो यहाँ आप बैठाएंगे किसको, प्रधानमंत्री को, पीएम को, प्रधानमंत्री यानी पीएम को बैठाएंगे, पीएम को। जैसे इंडिया, जैसे इंडिया, इंडिया में हमारे वास्तविक रूप से पूरे देश को कौन देख रहा है? वास्तविक रूप से कौन देख रहा है? प्रधानमंत्री देख रहे हैं। वास्तविक रूप से कौन देख रहे हैं? वास्तविक रूप से प्रधानमंत्री देख रहे हैं। औपचारिक रूप से राष्ट्रपति जी देख रहे हैं। औपचारिक रूप से राष्ट्रपति जी देख रहे हैं। आप में से कितने लोग बता सकते हैं कि ब्रिटेन में कौन सा लोकतंत्र है? ब्रिटेन में प्रत्यक्ष है या अप्रत्यक्ष है? तो भैया हम इतना बता देते हैं, ब्रिटेन में अप्रत्यक्ष है। लेकिन ब्रिटेन में अप्रत्यक्ष में बताएँगे कि अध्यक्षात्मक है कि संसदीय है। अध्यक्षात्मक है कि संसदीय है। ब्रिटेन में पार्लियामेंट्री या फिर हाँ भैया इनडायरेक्ट तो है, पार्लियामेंट्री है या फिर अध्यक्षात्मक? अध्यक्षात्मक, चेयरमैन। ब्रिटेन में संसदीय है। तो आप इस बात का स्पष्टीकरण दीजिए कि ब्रिटेन में तो मान गए कि वास्तविक शासन प्रधानमंत्री के पास है, तब ब्रिटेन का औपचारिक शासन किसके पास रहेगा? ब्रिटेन का औपचारिक यानी फूफा जी के कुर्सी पर कौन बैठेगा? तब ना हम माने कि यहाँ एगो औपचारिक रहेगा, तब हम मानेंगे कि भैया ये संसदीय है। कौन रहेगा? महारानी। रानी बोलता है, रानी नहीं है महारानी। रानी तो तुम लोग फोन पे बतियाते रहता है सब, परी न तो रानी, परी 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 न तो रानी रानी रानी, इसे तुम लोग फोन पे बतियाता है सब। रानी नहीं ना, महारानी। हाँ महारानी, क्वीन, महारानी। हाँ आप समझा है सब, महारानी। तो ब्रिटेन में क्या है भैया? ब्रिटेन में यही है। पाकिस्तान में क्या है? यही वाला है। वास्तविक रूप से इमरान खान है, औपचारिक रूप से राष्ट्रपति को बैठा दिया गया। चाइना में बताइए अध्यक्षात्मक या संसदीय? चाइना में बताइए अध्यक्षात्मक या संसदीय? कितने लोग बता सकते हैं चाइना में अध्यक्षात्मक या संसदीय? चाइना में अध्यक्षात्मक या संसदीय? वो वाला दो नंबर वाला। चाइना में अध्यक्षात्मक है चाइना में। भैया चाइना में लोकतंत्र है ये नहीं है रे अब बबुआ सब। का तू लोग ये पॉलिटी के हाथ पर तूरे पे लगल है? बेचारा पॉलिटी रोता होगा तुम लोग को देख के, क्या कहे बेचारा ये पॉलिटी। भैया चाइना में लोकतंत्र है ये नहीं है, तो अप्रत्यक्ष लोकतंत्र कहाँ से आएगा? और जब अप्रत्यक्ष लोकतंत्र नहीं है तो इस बात पे बहस क्या कि संसदीय है कि अध्यक्षात्मक है? भैया चाइना जो है वो तो इस डेमोक्रेसी का हिस्सा ही नहीं है। चाइना इस डेमोक्रेसी का हिस्सा ही नहीं है। चाइना क्या है भैया? कम्युनिस्ट है। अब वहाँ बाहर में क्या सोचा प्रधानमंत्री का क्या काम है, राष्ट्रपति का क्या काम है? इनके लिए देश नहीं पार्टी महत्व होती है। समझ में आ गया कि नहीं? किसी को कोई दिक्कत है?
हम कहाँ कैसे शासन में रहते हैं, आप सब लोग को आइडिया लग गया होगा, लग गया है तो बताइए, किसी को दिक्कत नहीं तो बोलिए। आगे बढ़े, डन हो गया तो आज के लिए इतना ही रहने देता, आज के लिए इतना ही, आगे कल करेंगे।